आईए हम लॉजिक जानने की कोशिश करते हैं कि checking whether a number is prime number or not let's say for example हमारे पास यहाँ पर number है 13 तो हम इसको कैसे चेक करें तो होता क्या है कि हम शुरुआत करेंगे 2 से हमारा जो for loop होगा वो हम 2 से चेक करेंगे और कहां तक ले जाएंगे उसको number जो भी हमारा number होगा and divided by 2 वहीं तक हमें checking करने की जुरुवत है that means 2, 3, 4, 5 और 6 6 तक हम checking करेंगे अगर यह divide हो जाता है perfectly divide हो जाता है then this number is not a prime number और अगर divide नहीं होता then this is a prime number है ना 7 से हमें check करने की जुरुवत नहीं है because 14 अगर divided क्योंकि number exceed हो जाएगा 8, 9, 10 तक हमें divide करने की जुरुवत नहीं है तो maximum limit जो होगी वो हमारी होगी n by 2 और हम start करेंगे हमारा कहां से 2 से ठीक है let's say for example अगर मैंने यहाँ पर number 10 लिया तो शुरुवात में ही आपका 2 से divide हो जा रहा है that means कि यह क्या है आपका prime number नहीं है for example 7 अगर मैं 7 से divide करता हूँ तो मुझे कहां तक checking करने की जुरुवत है 7 by 2 that means 3 तक that means 2 और 3 से मैं divide करके देखूँगा अगर इन से divide हो गया तो ठीक है नहीं हुआ then it is a prime number तो यह हमारा logic होगा for checking whether a number is prime or not ठीक है तो हमारा जो for loop होगा वो शुरुवात करेगा 2 से और कहां तक जाएगा n divided by 2 तक तेखे तो आएए समझने की कोशिच करते हैं कि break statement कैसे काम करता है वही same program जो है हमारा prime number detect करने का उसको हम break statement की मदद से करते है let's say हम यहाँ पे number लेते हैं हमारा 14 ठीक है तो इसको maximum हम कहां से check कर सकते हैं 7 तर that means 7 will be the upper limit और हम शुरुवात कहा से करेंगे 2 से 2, 3, 4, 5, 6, and 7 तो अगर इन में से किसी से भी divide हो गया let's say 2 से divide हो गया then हमें इन बाकी को check करने की जरूत नहीं है ठीक है और अगर इसे से divide हो गया that means perfectly divide हो गया that means remainder उसका 0 आया then हमें बाकी से check करने की जरूत नहीं है और हमें loop को continue करने की जरूत नहीं है यही advantage हमें मिलेगा break statement का break statement यही करता है कि वो loop के बाहर पटक देता है that means यहाँ पर हमने यह loop लगा हुआ i is equal to 2 से n-2 था ठीक है i++ इसके बाद का है हमेंने कि अगर number mod i i की value यहाँ पर आप देख सकते हो 2 से शुरुआत होगी 7 तक जब भी हमें encounter हो जाए that means perfectly divide हो जाए remainder आपका 0 आजाए then आप क्या करें print if कराए not a prime number और उसके ब्रेक ब्रेक का मतलब है कि वो इस for loop के बाहर पटक देता है और इसके बाद जो भी lines होती है उन्हें हम execute करते हैं तो break statement का simple यही पंडा होता है कि वो loop के बाहर पटक देता है तो हमें advantage जहाँ पे यह मिला कि हमें यह वाले comparisons करने की जुरूवत नहीं पड़ी और नहीं पड़ी hence हमारा जो program है वो faster हो गया उसकी execution जो है वो अब और fast हो गई that means response आपका और fast हो गया तो यह हमें advantage मिल लेता है break statement का तो break statement क्या करता है वो loop के बाहर पटक देता है इसके बाद हम continue statement पड़ते हैं तो continue statement क्या होता है आईए उसको जानने की कोशिश करते हैं